जैमातादी, आज हम बात करेंगे बिमारी के बारे में जिल लोगों को भी सान से समंदी तकलिफे रहती है अस्थमा की दिक्कते रहती है, फेफडों से समंदी तकलिफे रहती है या बहुत जल्दी जुकाम हो जाता है, सर्दी हो जाती है और खांसी बहुत जल्दी हो जाती है और जो काम सर्दी होकर के काफी काफी दिनों तक जाती नहीं है ऐसे लोगों की कुलियों में कौन सा गरह खराब होता है जिनका भी ब्रस्पती खराब होता है ऐसे लोगों को इस तरह की तकलीफे आम देखने को मिलती है और बढ़ती उमर के साथ साथ सांस की तकलीफ, अस्तमा की दिक्कत बहुत जल्दी सांस चड़ जड़ना या फेवरों से समंदित बड़ी बड़ी परिशानिया होना इस तरह के योग ब्रस्पती खराब वाले लोगों की कूलियों में ही पाए जाते है और ऐसे गरों के अंदर जिनका ब्रस्पती खराब होता है ऐसे गरों के अंदर ही इस तरह की तकलीफे जाता रहती है तो ऐसे लोगों को करना क्या चाहिए? ऐसे में ब्रस्पती खराब किस तरह से हो? यानि कि ब्रस्तपती का सम्मंद अगर राहु के साथ बन जाए तब इस तरह की परिशानिया रहती है राहू क्या होता है दूआ ब्रस्पति क्या होती है हवा हम लोगों ने कई बार देखा होगा कि अगर हम दूए वाले एरिये में जाते हैं वहां जाकर कि अक्सर हमें जब सांस अच्छे से नहीं मिल पाती तो हमें खांसी होने लगती है हमारा मन करता है कि यहां से हम चले ऐसे में कुंडली में भी अगर ब्रस्पती और राहू मिल जाए यानि के साफ हवा और दुआ अगर मिल जाए तो दुआ क्या करेगा साफ हवा को खराब करने का ही काम करेगा तो इसी तरह से अगर राहू और ब्रस्पती मिले हुए हो या राहू दे ब्रस्पती के घरों के अ तो ऐसे लोगों को क्या उपाए करना चाहिए? सबसे पहले तो ऐसे लोगों को निले काले रंग से बिल्कुल प्रहेज रखना चाहिए और साथ ही हर रोज सुबा उठकर के साफ जगा पे जाकर के किसी पारक में जाकर के साफ हवा लेनी चाहिए क्योंकि जो सुबा के समय की जो आकसीजन होती है उसमें पल्यूशन बहुत कम होता है या नामातर के बराबर होता है और जो हम फ्रेश आकसीजन लेते है इससे हमारे अंदर ब्रस्पती की अनर्जी बढ़ती है राहू की अनर्जी कम होती है यानि के साफवा जादा होगी दूआ खतम होता जाएगा यानि के रहू तो ऐसे में इस तरह की परिशानियां अपने आप कम होती चली जाएंगे और साथ में ऐसे लोगों को 43 दिन लगातार 400 ग्राम चने की दाल ले करके सर से साथ बार उतार के चलती हुई नदी में जल परवाही जरूर करने चाहिए अगर आप जल परवाहित नहीं कर सकते तो आसपास के किसी मंदिर में भी रख सकते हो और ऐसे लोगों को अपने गर को बिलकुल साफ सुत्रा रखना चाहिए गर में किसी भी तरह का पड़ा हुआ कबार, कच्रा, खराब बिजली का समान, जंगलगा लोहा या खराब लकडी वगरा ये सारी चीजे गर से बाहर ने कालिए मातर आप अगर इतने ही उपाय कर लेते हो तो डॉक्टरों पर जो आप पैसा खर्च कर रहे हो कई बार इस योग के अंदर बिमारी पर पैसा खर्च होता चला जाता है लेकिन अराम नहीं आता तो इससे दवाई आपको अच्छे से लगनी शुरू होगी और बहुत जल्दी अराम आना शुरू होगा इसी तरह से हम और भी विशो पे चर्चा करते रहेंगे इजाज़ दीजे